नमस्कार, स्वागत है आपका SAKSHAM ACADEMY के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे और एक बार फिर से उत्तराखंड के कुछ विशेष प्रश्नों के साथ। ठीक है, जैसा कि आपको पता ही है ये सीरीज कंटिन्यू आपके बीच चल रही है। इसमें आपका आज पहला प्रश्न होगा। पहला प्रश्न आपके पास होगा, निम्न में से किस पंवार शासक की तुलना शिवाजी से की जाती है? ठीक है, शिवाजी से किस पंवार शासक की तुलना शिवाजी से की जाती है? आपके ऑप्शन है प्रदीप शाह, फतेहपति शाह, पृथ्वीपति शाह और जयकृत शाह। तो हम देखेंगे कि जो फतेहपति शाह है, फतेहपति शाह की तुलना शिवाजी से की जाती है। ठीक है, क्यों की जाती है? यह दानी शासक था, दानी शासक था। फतेहपति शाह की अगर हम बात करें तो इनके दरबार में नवरत्न भी थे। ठीक है, अकबर और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की तरह फतेहपति शाह के दरबार पे भी नवरत्न थे। ठीक है, अगर हम इनके अभियानों की अगर हम बात करें तो हमें एक मिलता है भंगाणी का युद्ध। यह पहले पेपर में भी पूछा गया है, भंगाणी का युद्ध। यह युद्ध फतेहपति शाह और गुरु गोविंद सिंह के मध्य होता है। ठीक है, इसके अलावा जो ये फतेहपति शाह है यह सहारनपुर का भी अभियान करते हैं, सहारनपुर का भी अभियान करते हैं। ठीक है, इसके अलावा हमारे पास जो प्रदीप शाह है, इनका गढ़वाल के इस इतिहास जो गढ़ राज्य में जो शासक हुए उनमें सबसे सबसे लंबा कार्यकाल, सबसे लंबा कार्यकाल कार्यकाल प्रदीप शाह का था। ठीक है, पृथ्वीपति शाह की बात करें तो इनके समय में हम इनकी संरक्षिका देखेंगे कर्णावती, और इनके समय तीन मुगल आक्रमण भी हुए थे जो कि हमने इससे पहले वाली सीरीज में देखे थे। तीन मुगल आक्रमण। 1635 में गढ़ राज्य पर पहला मुगल आक्रमण होता है। ठीक है, उसके बाद जो जयकृत शाह है ये प्रदीप ललित शाह के पुत्र थे, जयकृत शाह और प्रद्युमन शाह के भाई थे। ठीक है, इन्होंने हमने इससे पहले वाली वीडियो में देखा कि जो जयकृत शाह है सत्रह सौ तिरासी में जब सिखों का आक्रमण होता है गढ़वाल क्षेत्र में, तो इस लूट के बदले यह सिखों को राखी नामक कर देना स्वीकार करते हैं, राखी नामक कर। और यह राखी नामक कर उपज का उपज का पांचवा हिस्सा होता था। ठीक है, इसके बाद आपके पास जो अगला प्रश्न होगा, अगला प्रश्न आपके पास है, उत्तराखंड में शुरू होने वाली पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का उद्घाटन कब किया गया? ठीक है, तो उत्तराखंड में जो पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का जो उद्घाटन किया गया था तो ये किया गया था 25 मई 2023 को इसका उद्घाटन किया गया था। और यह देहरादून से देहरादून से दिल्ली, देहरादून से और दिल्ली के मध्य इस ट्रेन की शुरुआत की गई थी, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन। ठीक है, अगला प्रश्न आपके पास है, हाल ही में उत्तराखंड के कितने लोगों को संगीत नाटक अकादमी अमृत अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में उत्तराखंड के चार लोगों को संगीत नाटक अकादमी से सम्मानित किया गया था। अगर हम बात करें टोटल ओवरऑल कितनों को मिला था, तो 84 लोग थे जिनको ये नाटक मिला था, उनमें से उत्तराखंड के चार व्यक्ति थे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें संगीत नाटक अकादमी की, संगीत नाटक अकादमी की, तो उन्नीस सौ तिरपन में इसकी स्थापना होती है और राज मन्नार इसके पहले अध्यक्ष होते हैं। ठीक है, इसके बाद आपके पास अगला प्रश्न होगा। अगला प्रश्न आपके पास है, निम्न में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित, ये थोड़ा नहीं, ये मिसप्रिंट हो गया, ये आपको काट के कौन सा सुमेलित है। ठीक है, ये मिसप्रिंट हो गया था, यह प्रश्न बन जाएगा निम्न में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित है। ठीक है, तो हम देखेंगे देश का पहला थैलस गार्डन लालकुआं में है, तो ये गलत हो जाएगा। देश का पहला वन हीलिंग स्टेशन रानीखेत में है, तो ये इसका सही हो जाएगा। देश का पहला फन संरक्षण केंद्र मुनस्यारी में है, तो ये गलत हो जाएगा। और देश का पहला indoor sport climbing centre Pithoragarh में है, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, देश का पहला वन हीलिंग स्टेशन है रानीखेत में। रानीखेत की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मसाला बग, मसाला बगीचा भी हमें देखने को मिलता है। ठीक है, घास संरक्षण केंद्र भी मिलता है, घास संरक्षण केंद्र भी मिलता है देखने को, घास संरक्षण केंद्र भी देखने को हमें यहाँ पे मिलता है। अगर हम बात करें पहले थैलेस गार्डन की, तो ये लाल कुआँ में नहीं होगा, ये हो जाएगा आपका मुंशियारी में। ठीक है, अगर बात करें फर्न संरक्षण केंद्र की, तो फर्न संरक्षण केंद्र हमने इससे पहले देखा था, यह फर्न संरक्षण केंद्र हो जाएगा हमारा रानीखेत में, रानीखेत में। इसके अलावा अगर हम बात करें मुंशियारी की, तो यहाँ पे ट्यूलिप गार्डन भी हमें देखने को मिलता है, ट्यूलिप गार्डन भी हमें देखने को मिलता है। अगर बात करें देश का पहला इंडोर स्पोर्ट क्लाइंबिंग सेंटर, तो ये पिथौरागढ़ में नहीं बल्कि नीम उत्तरकाशी में हो जाएगा। नीम उत्तरकाशी, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान उत्तरकाशी में यह इंडोर स्पोर्ट क्लाइंबिंग सेंटर हो जाएगा और नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना होती है उन्नीस सौ पैंसठ में। ठीक है, इसके बाद आपके पास अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस नदी बेसिन का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? ठीक है, आपको बताना है कि जो नदी बेसिन है उनमें सर्वाधिक क्षेत्रफल किस नदी बेसिन का है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सबसे ज़्यादा नदी बेसिन क्षेत्रफल है काली का। ठीक है, तो उत्तराखंड में जो काली नदी है इसका जो बेसिन क्षेत्र है वो सर्वाधिक है। इसके बाद काली के बाद काली के बाद हो जाएगा आपका अलकनंदा, अलकनंदा, भागीरथी, भागीरथी, कोशी और रामगंगा, रामगंगा। ठीक है, ये इनका घटता हुआ क्रम है नदी बेसिन क्षेत्रफल में। अब अगर हम बात करें कि किस नदी बेसिन क्षेत्र में सर्वाधिक वन प्रतिशत है, वन प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक जो क्षेत्रफल है वो किस नदी बेसिन का है या ऐसी कौन सी नदी बेसिन है जिसके जिस नदी बेसिन में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल है, तो इसमें हम सबसे पहले देखेंगे नदी बेसिन वन क्षेत्रफल प्रतिशत, वन क्षेत्रफल प्रतिशत में प्रतिशत में तो हमारे पास सबसे पहले आ जाएगा टॉन्स नदी। ठीक है, इसका अगर हम बात करें तो छिहत्तर परसेंट के आसपास लगभग इसका जो बेसिन में छिहत्तर परसेंट में वन पाए जाते हैं। ठीक है, फिर हमारे पास आती है कोशी, फिर हमारे पास आती है यमुना, और फिर हमारे पास चौथे नंबर पे आती है काली। ठीक है, तो यह यह चार नदियां हो गई वन क्षेत्रफल में जिनके नदी बेसिन में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल है, और ये हो गया कि किस नदी का बेसिन सर्वाधिक है। ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट आपके क्लियर हो जाने चाहिए। इसके बाद आपके पास अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपके पास है, छठा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ताल अपने आकार के साथ सही सुमेलित है? ठीक है, आपका पहला ऑप्शन है कुमाऊं का त्रिभुजाकार ताल भीम ताल। ठीक है, कुमाऊं क्षेत्र का ये सबसे बड़ा ताल है और यह जो आकार है इसका ये त्रिभुजाकार है, तो बिल्कुल सही है। जानवर के खुर के समान सात ताल गलत हो जाएगा। अश्व खुर के समान ताल खुरपा ताल, ये भी गलत हो जाएगा। और पांच कोनों वाला ताल डोडी ताल, ये भी गलत हो जाएगा। आपका जो सही आंसर है ये हो जाएगा त्रिभुजाकार भीमताल। गढ़वाल में अगर हम त्रिभुजाकार की बात करें तो यहाँ पे यहाँ पे गढ़वाल में जो सतोपंथ ताल है, सतोपंथ ताल, ठीक है, इसकी आकृति क्या है, त्रिभुजाकार है। ठीक है, भीमताल की बात करें तो यह कुमाऊं क्षेत्र की कुमाऊं क्षेत्र की सबसे बड़ी झील, सबसे बड़ी झील, सबसे बड़ी झील। अब बात करें अगर जानवर के खुर के समान, ठीक है, तो हमने इससे पहले भी सात ताल के बारे में बात की थी, तो जो ये सात ताल है ये जानवर के खुर के समान नहीं है बल्कि अश्व खुर के समान है, अश्व खुर के समान है। कुमाऊं की ये सबसे रमणीक झील है सात ताल। ठीक है, यहीं पे हमें एक और ताल हमें देखने को मिलता है, नल दमयंती ताल। नल दमयंती ताल की बात करें तो पांच कोनों वाला ये ताल हो जाएगा। अश्व खुर के समान, अश्व खुर के समान खुरपा ताल, तो अश्व खुर के समान खुरपा ताल नहीं है बल्कि यह जानवर के खुर के समान है, जानवर खुर के समान है। खुरपा ताल की अगर हम बात करें, इससे पहले हमने देखा था कि राज्य का जो पहला मॉस गार्डन या काय गार्डन था वो कहाँ था? वो भी इसी खुरपा ताल में था, नैनीताल में। फिर है पांच कोनों वाला ताल, डोडी ताल। तो ये पांच कोनों वाला नहीं है, ये छह कोनों वाला ताल है। छह कोनों वाला ताल डोडी ताल है और डोडी ताल उत्तरकाशी में है और सुंदर मछलियों के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा ये जो डोडी ताल है ये गणेश जी की तपस्थली भी यहीं पे है। ठीक है, इसके बाद अगर आपसे बात की जाए, ये कुमाऊं क्षेत्र की सबसे बड़ी झील है और अगर सबसे गहरी झील की बात होगी तो नौकुचिया ताल आपकी सबसे गहरी झील हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है। अगला प्रश्न है आसरा ट्रस्ट। ठीक है, आसरा ट्रस्ट निम्न में से किस जनपद में संचालित है? जो ये आसरा ट्रस्ट है ये किस जनपद में संचालित है? आपके ऑप्शन है हरिद्वार, देहरादून, नैनीताल, उधम सिंह नगर। तो ये हो जाएगा आपका आसरा ट्रस्ट हो जाएगा आपका देहरादून में। ठीक है, इस जो ये आसरा ट्रस्ट है इसकी जो स्थापना होती है, स्थापना होती है वो 2009 में होती है और शैला बृजनाथ, शैला बृजनाथ के द्वारा, बृजनाथ के द्वारा इसकी स्थापना होती है। फिर बात करें कि इसका उद्देश्य क्या है, ये जो ट्रस्ट है इसका उद्देश्य क्या है, तो जो झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले बच्चे होते हैं उनको शिक्षित करना और उनको कुपोषण से मुक्त रखना, ये इसका उद्देश्य है। और इसकी स्थापना 2009 में शैला बृजनाथ के द्वारा की गई थी देहरादून में। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है, केंद्र द्वारा संचालित सोलर सिटी के रूप में किसे भी सोलर सिटी के रूप में विकास किया जा रहा है, मतलब किस शहर का विकास सोलर सिटी के रूप में किया जा रहा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो देहरादून हो जाएगा। बेसिक सा प्रश्न था। इसके बाद आगे चलेंगे। ठीक है, आगे आपके पास जो प्रश्न है, निम्न में से उत्तराखंड के प्रथम अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलक है। ठीक है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलक है तो केसी सिंह बाबा आपका आंसर हो जाएगा। केसी सिंह बाबा उत्तराखंड के प्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्तर के भारोत्तोलक थे। इसके बाद अगर हम बात करें केसी सिंह बाबा की, तो केसी सिंह बाबा उधम सिंह नगर के निवासी है, उधम सिंह नगर की ये निवासी है। ठीक है, ये भी भारोत्तोलन से है, हंसा मंडराली भी भारोत्तोलन से है, जगजीत सिंह भी भारोत्तोलन से है। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें केसी बाबा की, तो ये दो हज़ार, दो हज़ार चार से 2014 तक सांसद भी रहे हैं नैनीताल सीट से, नैनीताल सीट से ये सांसद भी रहे हैं। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इन्होंने स्वर्ण पदक जीते हैं, स्वर्ण पदक जीते, दो स्वर्ण पदक इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्राप्त किए थे केसी बाबा।
फिर अगर हम बात करें हंसा मनराल की, तो हंसा मनराल आपकी है पिथौरागढ़ की, पिथौरागढ़ निवासी है हंसा मनराल, ठीक है। जगजीत सिंह ये भी यूएस नगर के हैं, ये भी यूएस नगर के भारोत्तोलन से है। हंसा मनराल को life time achievement, Uttarakhand life time achievement award से भी सम्मानित किया गया था 2015 में। और अगर हम बात करें 2001 की, तो 2001 में इन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार से, द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और इन्हीं हंसा मनराल की पुत्री है, इन्हीं हंसा मनराल की पुत्री है भूमिका, भूमिका शर्मा, भूमिका शर्मा। और यही भूमिका शर्मा पहली महिला है जिसने अंतर्राष्ट्रीय बॉडी बिल्डर वर्ल्ड खिताब जीता था, अंतर्राष्ट्रीय बॉडी बिल्डर वर्ल्ड खिताब जीता था भूमिका शर्मा ने, हंसा मनराल की ये पुत्री है, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास हो जाएगा, निम्न में से कौन सा किला अपने स्थान के साथ सही सुमेलित है? ठीक है, कौन सा स्थान है, मतलब किला है जो अपने स्थान के साथ सही सुमेलित है? तो हम देखेंगे कलुआगढ़ी रुद्रपुर बिल्कुल नहीं है, मारकोट का किला अल्मोड़ा में बिल्कुल नहीं है, बिसाड़ का किला बिल्कुल नहीं है पिथौरागढ़ में। अगर हम बात करें गोलाचौड़ का किला या गौरिल का किला तो यह चंपावत में हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम पहले प्रश्न, पहले ऑप्शन में आएंगे कलुआगढ़ी, कलुआ, कलुआगढ़ी, तो कलुआगढ़ी का जो ये गढ़ है या किला है यह आपका हो जाएगा रुड़की में। अगर हम बात करें मारकोट का किला, यह आपका हो जाएगा चंपावत में, चंपावत में। और इसी, इसी किले को हम सिरमोही का किला भी कहते हैं, सिरमोही का किला भी कहते हैं, ठीक है, सिरमोही का किला भी कहते हैं मारकोट किला को। बिसाड़ का किला की अगर हम बात करें तो ये पिथौरागढ़ में नहीं बल्कि बिसाड़ का किला आपका हो जाएगा अल्मोड़ा में, ठीक है, बिसाड़ का किला अल्मोड़ा में और गोलाचौड़ का किला आपका चंपावत में, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है, अगला प्रश्न आपके पास है कि निम्न में से कौन सुमेलित है, ठीक है। हमें बताना है कि ये जो है इनमें से सुमेलित कौन है। देखो सारे नाम सेम सेम है लगभग, ठीक है, आप क्लियर करके चलना। हमारे पास पहला है मणिकर्णिका घाट कहाँ है, उत्तरकाशी में है, तो बिल्कुल सही हो जाएगा कि जो मणिकर्णिका घाट है ये उत्तरकाशी में हो जाएगा, तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, मणिकर्णिका घाट उत्तरकाशी में है। अगर हम बात करें मणिभद्रपुरी तो जोशीमठ, तो ये गलत हो जाएगा, बल्कि जोशीमठ में नहीं, मणिभद्रपुरी हम कहते हैं माणा। प्राचीन पुराणों में या पुराणों में माणा को मणिभद्रपुरी के नाम से जाना जाता था। इसके बाद अगर हम बात करें मणिकूट पर्वत, तो ये मणिकूट पर्वत हरिद्वार में नहीं बल्कि पर्वत हो जाएगा आपका पौड़ी में, पौड़ी में, ठीक है। उसके बाद हम बात करें मणिकर्णिका कुंड, तो कुंड ऊखीमठ में नहीं, ऊखीमठ में नहीं होगा, बल्कि है तो ये रुद्रप्रयाग में, लेकिन गुप्त काशी में है, गुप्त काशी में है। अब बात करें एक और इसमें बचता है मणिकर्णिका, मणिकर्ण मणिकरण झरना, ठीक है, अगर मणिकरण झरना की अगर बात करें तो यह हो जाएगा जोशीमठ में, जोशी मठ में, ठीक है। बाकी ठीक है, मणिकर्णिका घाट उत्तरकाशी में है। मणिभद्रपुरी माणा का प्राचीन नाम था, पुराना प्राचीन जो ग्रंथ है वहाँ इसे माणा को मणि माणा को मणिभद्रपुरी कहा गया। मणिकूट पर्वत, ठीक है, पौड़ी में हो जाएगा और मणिकर्णिका कुंड हो जाएगा आपका रुद्रप्रयाग की गुप्तकाशी में। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास होगा, ठीक है, अगला प्रश्न है गोरखा काल में शिल्प कर्मियों को किस नाम से जाना जाता था? ठीक है, गोरखा काल में शिल्पकर्मियों को किस नाम से जाना जाता था? तो आपका है नौ, सुनुआर, कठुआ और कामी। तो गोर गोरखा काल में शिल्पकर्मियों को कामी के नाम से जाना जाता था। ठीक है, अगर नौ की हम बात करें तो ये हो जाता था नाई, सुनार की बात करें तो ये हो जाता था सुनार, और कठुआ कहते थे जो ब्राह्मण दास गोरखा काल में होते थे उन ब्राह्मण दासों को दासों को हम कठुआ कहते थे। इससे पहले वाली स्टेज में हमने पढ़ा था कि जो पशुचारक होते हैं, पशु पशुचारक होते हैं, ठीक है, इन पशुचारकों से जो गोरखा होते थे वो कौन से कर, कौन सा टैक्स लेते थे। तो अगर आप इस सीरीज को कंटिन्यू देख रहे हैं तो ये आप कमेंट करके हमें बताओगे, क्योंकि ये प्रश्न पहले सॉल्व करवा चुके हैं। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है, अगला प्रश्न आपके पास है कत्यूरी प्रशासन में भूमि का वर्गीकरण चार भागों में किया गया है, इस आधार पर कौन सा विकल्प सही नहीं है? ठीक है, आपको बताना है कि ऐसा कौन सा विकल्प है इनमें से जो सही नहीं है। ठीक है, अगर हम कत्यूरी प्रशासन की बात करें तो यहाँ पे भूमि का जो वर्गीकरण किया गया था वो चार भागों में भूमि को बांटा गया था। राजस्व, भू राजस्व इस समय इनकी आय का मुख्य स्रोत था। ठीक है, इसके बाद अगर हम ऑप्शन देखें तो हमें बताना है कि कौन सुमेलित नहीं है। तो पल्लिका की अगर बात करें तो गाँव की भूमि तो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर हम वृत्ति की बात करें तो वृत्ति भी निजी भूमि होती थी या पर्सनल भूमि जो होती थी उसे हम वृत्ति कहते थे। शरण की अगर बात करें तो मंदिर की भूमि होती थी, तो यही हमारा गलत हो जाएगा। जो शरण होता था वो मंदिर नहीं बल्कि शरण होता था जो निवास स्थान होता था, निवास स्थान, इसके आसपास की जो भूमि होती थी इसे शरण कहते थे। कार्मांत भूमि की अगर बात करें ये सही हो जाएगा। कार्मांत वो भूमि होती थी कत्यूरी प्रशासन में जहां पे जिस भूमि में खनिजों की उपलब्धता होती थी, अर्थात खनिज युक्त भूमि को हम कार्मांत कहते थे। और पल्लिका गांव की भूमि और वृत्ति हो जाएगा आपका निजी भूमि। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है किसे जाता है? तो हमारे पास जो ऑप्शन है प्रयागदत्त पंत है, इंद्रमणि बडोनी है, गोविंद बल्लभ पंत है, मोहन सिंह मेहता है। ठीक है, तो हम देखेंगे कि जो उत्तराखंड के आंदोलन पर गांधीवादी जो आंदोलन शुरू करने का श्रेय जाता है वो प्रयागदत्त पंत को जाता है, और प्रयागदत्त पंत जो है ये पिथौरागढ़ के निवासी है। इसके बाद हम इंद्रमणि बडोनी को देखेंगे, इन्हें हम उत्तराखंड का गांधी भी कहते हैं, उत्तराखंड का गांधी भी इन्हें कहा जाता है। ठीक है, उत्तराखंड का गांधी भी कहा जाता है, टिहरी के निवासी है। अगर हम गोविंद बल्लभ पंत की बात करें तो गोविंद बल्लभ की अगर हम गोविंद बल्लभ पंत की बात करें तो उत्तराखंड के इतिहास में जो आधुनिक इतिहास है, स्वतंत्रता संग्राम में जो उत्तराखंड का योगदान है, उसमें गोविंद बल्लभ पंत का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। और काशीपुर में काशीपुर में इन्होंने एक प्रेम सभा की स्थापना की थी, प्रेम सभा की स्थापना की थी 1914 में। इसके अलावा इन्होंने खद्दर आश्रम की भी स्थापना की थी, खद्दर आश्रम की भी स्थापना की थी 1918 में। इसके बाद 1918 में। इसके बाद हम देखते हैं कि जो भी आंदोलन होता है वहाँ पे हर आंदोलन का कुमाऊं में प्रतिनिधित्व करते हैं गोविंद बल्लभ पंत, असहयोग आंदोलन से लेके भारत छोड़ो आंदोलन तक, ठीक है। उसके बाद ये सक्रिय राजनीति में उसके बाद भी रहते हैं आगे। इसके बाद देखेंगे हम मोहन सिंह मेहता। तो मोहन सिंह मेहता बागेश्वर के कत्यूर घाटी के रहने वाले, कत्यूर क्षेत्र के रहने वाले थे और ये पहले व्यक्ति थे जिनकी गिरफ्तारी हुई थी आंदोलन के दौरान, ठीक है। उत्तराखंड में पहले गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति मोहन सिंह मेहता थे और मोहन सिंह मेहता ही ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने 1921 में कुमाऊं परिषद की एक शाखा कत्यूर क्षेत्र में भी खोली थी, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है। अगला प्रश्न है कि तारादत्त गैरोला के बारे में कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। हमें बताना है कि जो तारादत्त गैरोला है इनके बारे में कौन सा कथन असत्य है। तो इनका जन्म टिहरी जनपद में हुआ था, तो बिल्कुल सही, टिहरी में, टिहरी से इनका जन्म वो है, संबंध है। सदई और कवितावली इनकी रचनाएं हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। इन्होंने 1905 में सरोला सभा की स्थापना की थी, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। जो सरोला सभा है इसकी स्थापना 1905 में नहीं बल्कि 1904 में की गई थी, ठीक है। इन्हें गढ़वाल का महर्षि भी कहा जाता है और ये गढ़वाल के पहले एलएलबी भी है, एलएलबी की उपाधि धारणकर्ता भी या एलएलबी डिग्री धारक भी तारादत्त गैरोला थे। सरोला सभा ये प्रथम गढ़वाल की प्रथम जातीय सभा थी, गढ़वाल की प्रथम जातीय सभा, जातीय सभा थी, ठीक है। और 1904 में इसकी स्थापना होती है। और अगर बात करें हम कि ये जो सरोला सभा है इसका मुख्यालय कहाँ था, तो इसका मुख्यालय था टिहरी में। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है। अगला प्रश्न है कुमाऊं परिषद की स्थापना कहाँ हुई थी। कुमाऊं परिषद से संबंधित पहले भी हमने प्रश्न देखे थे, तो कुमाऊं परिषद की जो स्थापना होती है ये कहाँ होती है, आपके पास है नैनीताल, अल्मोड़ा, टनकपुर, हल्द्वानी। तो कुमाऊं परिषद की जो स्थापना होती है वो नैनीताल में होती है, ठीक है। 1916 में, 1916 में नैनीताल में स्थापना होती है, ठीक है। 1916 में इसकी स्थापना होती है। और 1917 में अल्मोड़ा में जयदत्त जोशी के नेतृत्व में, जयदत्त, जयदत्त जोशी के नेतृत्व में उस इसका पहला अधिवेशन होता है अल्मोड़ा में। इसके बाद टनकपुर में भी इसका अधिवेशन होता है, हल्द्वानी में भी इसका अधिवेशन होता है, ठीक है। अल्मोड़ा के बाद जो दूसरा अधिवेशन होता है यह हल्द्वानी में होता है और हल्द्वानी में इसकी जो अध्यक्षता करते हैं वो करते हैं तारादत्त गैरोला, तारादत्त गैरोला के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है। इसके बाद इसका जो तीसरा अधिवेशन होता है वो कोटद्वार में होता है और गढ़वाल में एकमात्र इसका अधिवेशन होता है कोटद्वार में तीसरा, और इसकी अध्यक्षता करते हैं बद्रीदत्त जोशी करते हैं। इसके बाद इसका जो चौथा अधिवेशन होता है वह होता है काशीपुर में और हरगोविंद पंत इसकी अध्यक्षता करते हैं। इसके बाद, ठीक है, इसके बाद इसका अधिवेशन 1923 में होता है टनकपुर में, टनकपुर में, और टनकपुर में इसकी अध्यक्षता करते हैं बद्रीदत्त पांडे। और 1926 में इसका अधिवेशन होता है रानीखेत में, और रानीखेत में अध्यक्षता करते हैं बैरिस्टर, बैरिस्टर मुकुंदीलाल, बैरिस्टर मुकुंदी लाल इसकी अध्यक्षता करते हैं। 1926 में जो कुमाऊं परिषद होती है इसका विलय हो जाता है कांग्रेस में। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, हमें बताना है कौन सा विकल्प है जो सही सुमेलित नहीं है। तो सुरेंद्र सिंह पांग भंडारी जो है इन्हें उत्तराखंड एक्सप्रेस कहा जाता है, तो बिल्कुल सही है। ठीक है, ये सुरेंद्र सिंह भंडारी उत्तराखंड एक्सप्रेस कहा जाता है। उत्तराखंड की तीजन बाई कबूतरी देवी को कहा जाता है, उपनाम है ये इनके, बिल्कुल सही है ये। ठीक है, उसके बाद जौहर का जौहरी यह राम सिंह को कहा जाता है, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, गढ़वाली सहगल जीत सिंह को कहा जाता है, बिल्कुल सही है। तो जौहर का जो जो जौहर का जौहरी है राम सिंह पांगती को नहीं बल्कि शेर सिंह पांगती को कहा जाता है, शेर सिंह पांगती को कहा जाता है। ये कुछ उपनाम थे, ऐसी और भी उपनाम है, ठीक है, आप उन्हें पढ़ लेना, बेसिक सा प्रश्न था। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है। अगला प्रश्न आपके पास है कि सालम की क्रांति किस वर्ष हुई थी? ठीक है, आपके पास है 18 अगस्त 1942, 25 अगस्त 1942, 20 अगस्त, 24 अगस्त 1942। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा 25 अगस्त 1942 को होती है। ठीक है, राम सिंह आजाद, राम सिंह आजाद, आजाद, रेवाधर पांडे, रेवाधर पांडे और दुर्गादत्त, दुर्गादत्त आदि इस क्रांति के मुख्य प्रेरणेता होते हैं, मुख्य प्रेरणेता होते हैं, प्रेरणेता होते हैं। ठीक है, 25 अगस्त 1942 को सालम की क्रांति होते हैं और ये जो लोग होते हैं राम सिंह आजाद, रेवाधर पांडे, दुर्गादत्त, ये इसके मुख्य प्रेरणेता होते हैं। और इस जो सालम की क्रांति है इसमें दो व्यक्ति, नरसिंह धानक, नरसिंह धानक, नरसिंह धानक और टीका सिंह, नरसिंह धानक और टीका सिंह, यह दो व्यक्ति नरसिंह धानक और टीका सिंह, यह दो व्यक्ति इसमें सालम की क्रांति में शहीद होते हैं। मदन मोहन करगेती जी ने, मदन मोहन करगेती जी ने जो सालम विद्रोह है या सालम क्रांति है, इसे निराला विद्रोह की संज्ञा दी है। इसे निराला, निराला विद्रोह, निराला विद्रोह की संज्ञा दी। इससे पहले हमने, इससे पहले वाली वीडियो में हमने देखा था 18 अगस्त 1942 और 18 अगस्त 1942 में होता है आपका देघाट आंदोलन, ठीक है, या देघाट की क्रांति जो होती है 18 अगस्त 1942 होते हैं, जिसमें आपके पास हरिकृष्ण उत्प्रेती, ठीक है, हीरामणि और बद्री कांडपाल नामक तीन व्यक्ति इसमें शहीद होते हैं, ठीक है। 18 अगस्त 1942 को जो देघाट क्रांति होती है, या इसे हम देघाट गोलीकांड भी कहते हैं, देघाट, देघाट गोलीकांड, ठीक है। कम इस समय जो जॉनसन रहता है यहाँ पे एसडीएम, वो क्या करता है, यहाँ पे जो भीड़ सभा कर रही थी उनमें फायर कर देता है, गोलियाँ चला देता है, ठीक है। इसे देघाट गोलीकांड के नाम से भी हम जानते हैं। तीन व्यक्ति इसमें शहीद हुए थे। सालम में हमारे पास दो व्यक्ति शहीद हुए थे। इसके बाद आपके पास अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है लखपत सिंह बिष्ट जिन्होंने सर्वाधिक नरभक्षी बाघों का गुलदारों का शिकार किया था, इनका संबंध किस जनपद से है? ठीक है, तो जो लखपत सिंह बिष्ट है, सर्वाधिक नरभक्षी और बाघों का गुलदारों का शिकार करने वाले, इनका संबंध है चमोली से, ठीक है, चमोली जनपद से ये संबंधित थे। इसके बाद अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपके पास है, राज्य का प्रथम समाचार पत्र द हिल्स अंग्रेजी में कहाँ से प्रकाशित होता था? आपके ऑप्शन है Stowell school press, Woodstock school press, seminary school press और सेंट जॉर्ज स्कूल प्रेस। तो ये जो द हिल्स था, द हिल्स था, ये कहाँ से प्रकाशित होता था? तो आपका जो आंसर हो जाएगा सेमिनरी स्कूल प्रेस से, ठीक है। मसूरी से, मसूरी के सेमिनरी स्कूल प्रेस से इसकी, इसका प्रकाशन होता था और जॉन मेमिकन, जॉन मेमिकन के द्वारा इसका प्रकाशन होता था। जॉन मेमिकन इस समय मसूरी नगर पालिका के चेयरमैन थे। 1842 में, 1842 में इसका प्रकाशन होता है। अठारह सौ उनपचास पचास में एक बार बंद हो जाता है। फिर 1860 में डॉक्टर स्मिथ, डॉक्टर स्मिथ के द्वारा यह पुनः शुरू किया जाता है, पुनः शुरू किया जाता है और 1865 में, 1865 में पूर्णतः बंद हो जाता है, ठीक है। 1865 में पूर्णतः बंद हो जाता है, ठीक है। मसूरी को हम पत्रकारिता की जननी भी कह सकते हैं, ठीक है। 1842 में पहला जो पत्र था द हिल्स, यहीं से प्रकाशित होता था। इसके बाद हमारे पास ऑप्शन में है स्टोवेल स्कूल प्रेस। तो जो स्टोवेल प्रेस थी, स्टो, स्टोवेल प्रेस थी, तो ये स्टोवेल प्रेस थी हमारी, दुगड्डा में, दुगड्डा में। और इस स्टोवेल प्रेस की जो स्थापना की थी वो की थी 1912 में गिरिजादत्त नैथानी ने। ठीक है, तो ये उत्तराखंड से संबंधित कुछ विशेष प्रश्न आप लोगों के पास थे जो आगामी जो एग्जाम है उनके उद्देश्य से बनाए गए थे। इसके बाद ये सीरीज कंटिन्यू चलेगी अभी आगे। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। इसके बाद मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। धन्यवाद।